नमस्कार दोस्तों, चलिए तो हम लोग आज बात कर लेते हैं भारतीय रेलवे का संगठनात्मक पुनर्गठन हुआ है। इसमें संबंधित आपके जितने भी क्वेश्चंस होंगे सभी सॉल्व हो जाएंगे कि इससे लाभ क्या होगा, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, प्रजा आखिर है क्या, ठीक है, जितने भी आपके पक्ष हैं वो सभी इससे पूरे हो जाएंगे। चर्चा का कारण रहा है, हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने रेलवे बोर्ड के पुनर्गठन को मंजूरी देते हुए बड़ा बदलाव करने का ऐलान किया है। जहां एक तरफ रेलवे बोर्ड में मौजूद सदस्यों की संख्या में कटौती की गई, वहीं दूसरी तरफ रेलवे में मौजूद सभी कैडर का विलय करके एक नया कैडर बना दिया गया है। रेलवे बोर्ड में अब तक चेयरमैन के अलावा 8 सदस्य होते थे जो अलग अलग सर्विसेज से आते थे। अब सभी विलय करके इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस बनाने की मंजूरी दी गई है। ठीक है, देश के निरंतर विकास में सुचारू व समन्वित परिवहन प्रणाली की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। रेल भारत में यातायात का मुख्य साधन होने के कारण के साथ ही देश के जीवन का जरूरी हिस्सा बन चुकी है। रेलगाड़ियों के आवागमन ने जहां हमारे देश की कला, इतिहास, साहित्य का अद्भुत प्रभाव डाला है, वहीं यह हमारे देश के विभिन्न प्रांतों के लोगों के बीच विविधता में एकता की अहम कड़ी भी है। भारतीय रेल विभिन्न स्थानों को जोड़ती है और लोगों को देश के एक छोर से दूसरे छोर तक बड़े पैमाने पर तेजी से और कम लागत पर आने जाने में मदद करती है। इस प्रक्रिया में भारतीय रेल राष्ट्रीय अखंडता का प्रतीक है। भारतीय रेल जहां अपने सामाजिक दायित्वों का निर्वाह करने के लिए सामाजिक जरूरतों को ध्यान में रखकर यात्री तथा मालगाड़ी काफी कम किराया लेती है, वहीं आपदा या विपत्तियों के समय में देश की निस्वार्थ भाव से सेवा भी करती है। विश्व की एकमात्र रेल भारतीय रेलवे है जो कई रेल खंडों पर घाटा सहकर भी वहां यात्री और मालगाड़ी सेवा परिचालित करती है। भारतीय रेल द्वारा परिसंपत्ति की उत्पादकता बढ़ाने एवं प्रौद्योगिकी का आधुनिकीकरण करने के लिए अनेक प्रयत्न किए जा रहे हैं। वर्तमान में भारतीय रेल विश्व की सबसे बड़ी रेल प्रणाली है। इसके पास 64,000 किलोमीटर लंबा रेल मार्ग है, जिसमें बड़ी लाइन है 52,808 किलोमीटर, मीटर गेज लाइन है 8,873 किलोमीटर और छोटी लाइन है 2,734 किलोमीटर। भारतीय रेल को अब दूसरे क्षेत्रों से कड़ी प्रतिस्पर्धा मिल रही है। इसे एक तरफ राष्ट्रीय महामार्गों और दूसरी तरफ एयरलाइनों से कड़ी प्रतिस्पर्धा करनी पड़ रही है। दुनिया में विनिर्माण प्रक्रिया के वैश्वीकरण की वजह से रेल यातायात की परिभाषा ही बदल गई। कंटेनर प्रणाली ने रेल और सड़क परिवहन के अंतर को समाप्त कर उपभोक्ता की घर तक सेवा उपलब्ध कराने जैसी सुविधाएं उपलब्ध कराई। भारतीय रेल ने आम लोगों के बीच railway की वास्तविक स्थिति को सामने रखने के लिए श्वेत पत्र के साथ विजन 2020 2020 भी संसद के समक्ष प्रस्तुत किया है। विजन 2020 दस्तावेजों को railway के भविष्य का बेहद महत्वपूर्ण दस्तावेज माना गया। इस दस्तावेज में विस्तार की बहुत महत्वाकांक्षी योजना रखी गई। आगामी 10 वर्षों में भारतीय रेल नेटवर्क में 20,000 पुलों का पुनर्स्थापन, 17,000 बिना चौकीदार वाले समपारों पर चौकीदार तैनात करना, 25,000 किलोमीटर नई लाइनों का निर्माण करना और 12,000 किलोमीटर का दोहरीकरण करना शामिल है इसमें। बात करते हैं इसकी आवश्यकता क्यों है, क्या है आवश्यकता क्यों है। railway के विभिन्न विभागों में व्याप्त गुटबाजी से काम काज पर पड़ रहे असर से सबक लेते हुए सरकार ने एक ऐतिहासिक निर्णय के तहत railway की 8 विभिन्न सेवाओं को आपस में मिलाकर इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस नामक एक नई सेवा बनाने का निर्णय लिया है। इसी के साथ railway बोर्ड में 8 की जगह सिर्फ 4 सदस्य होंगे, जबकि चेयरमैन को चेयरमैन सह सीईओ के नाम से जाना जाएगा। 1905 से railway में 8 सेवाओं के जरिए काम होता है, परंतु वक्त के साथ, ठीक है, इससे विभागों के बीच वर्चस्व की लड़ाई और गुटबाजी को बढ़ावा मिलने से railway की प्रगति बाधित होने लगी है। इसलिए आठों विभागों को एक सेवा में विलीन कर इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस के रूप में नई सेवा शुरू करने का निर्णय लिया गया है। railway सुधार समितियां भी देख लेते हैं। क्या railway में सुधार के लिए बनी समितियां। railway में सुधार के लिए गठित विभिन्न समितियों ने सेवाओं के एकीकरण की सिफारिश की थी, जिसमें प्रकाश टंडन समिति 1994 में, याद रखिए, अगर आपसे कभी पूछता है या आंसर राइटिंग लिख करते हो आप लोग तो याद रखना प्रकाश टंडन समिति 1994 में बनी थी। इसका संबंध railway सुधार से संबंधित था, ठीक है। फिर आपका राकेश मोहन समिति 2001 में बनी, सैम पित्रोदा समिति 2012 में, बिबेक देबरॉय समिति ये आपकी 2015 में बनी। ज्ञातव्य हो कि बिबेक देबरॉय समिति ने सुझाव दिया था कि ग्रुप ए की सभी सेवाओं को दो भागों, तकनीकी और गैर तकनीकी में विभाजित किया जाए। बात करते हैं एकीकरण से लाभ क्या होंगे आपको। इस परिवर्तन से railway में नौकरशाही खत्म होगी, सेवाओं का एकीकरण हो सकेगा, railway में सुचारू तरीके से कामकाज को बढ़ावा देने का मौका मिलेगा। इसके अलावा निर्णय लेने में तेजी आएगी, संगठन के लिए एक संगत विजन सृजित होगा और तर्क संगत निर्णय लेने को प्रोत्साहन मिलेगा। इसके लागू होने के बाद से railway बोर्ड का गठन अब से विभागीय तर्ज पर नहीं होगा और इसका स्थान एक छोटे आकार वाली संरचना लेगी। इसका गठन कार्यात्मक तर्ज पर होगा और railway बोर्ड की अध्यक्षता चेयरमैन railway बोर्ड करेंगे, जो इसके मुख्य कार्यकारी अधिकारी होंगे। इसमें 4 सदस्यों के अलावा कुछ स्वतंत्र सदस्य होंगे। बात करते हैं निष्पक्षता एवं पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए कैबिनेट द्वारा गठित की जाने वाली वैकल्पिक व्यवस्था की मंजूरी से DOPT के साथ परामर्श कर सेवाओं के एकीकरण की रूपरेखा तय की जाएगी। यह ऐतिहासिक सुधार भारतीय रेलवे को भारत का की विकास यात्रा का विकास इंजन बनाने संबंधी सरकार के विजन को साकार करने में काफी मददगार साबित होगा। बात करते हैं सरकार का लक्ष्य। सरकार का लक्ष्य क्या है इसे भी देख लेते हैं। भारत सरकार का लक्ष्य है कि अगले 12 वर्षों के दौरान 50 लाख करोड़ रुपए के प्रस्तावित निवेश से आधुनिकीकरण के साथ साथ यात्रियों को उच्च मानकों वाली सुखद, सुरक्षित, तेज रफ्तार वाली यात्रा कराने के लिए एक महत्वाकांक्षी कार्यक्रम तैयार किया जाए। इन लक्ष्यों को पाने के लिए तेज गति, व्यापक स्तर से युक्त एकीकृत एवं चुस्त दुरुस्त संगठन की आवश्यकता है। आज के ये सुधार दरअसल वर्तमान सरकार पहले लागू कर चुकी है, लेकिन अब वो विभिन्न सुधार उस श्रृंखला के अंतर्गत आते हैं जिसमें रेल बजट का विलय केंद्रीय बजट में करना, महाप्रबंधकों एवं क्षेत्रीय अधिकारियों, फील्डर ऑफिसर को सशक्त बनाने के लिए उन्हें अधिकार सौंपना, प्रतिस्पर्धी ऑपरेटरों को रेलगाड़ियों चलाने की अनुमति देना इत्यादि शामिल है। अगले स्तर की चुनौतियों से निपटने के और मौजूद मौजूदा कठिनाइयों को दूर करने के लिए यह कदम उठाने की आवश्यकता महसूस की जा रही है। विश्व भर की रेलवे प्रणालियां जिनका निगमीकरण हो चुका है के विपरीत भारतीय रेलवे का प्रबंधन सीधे तौर पर सरकार द्वारा किया जाता है। इसे विभिन्न विभागों जैसे यातायात, सिविल, यांत्रिक, विद्युतीय, सिग्नल, दूरसंचार, स्टोर, कार्मिक, लेखा इत्यादि में संगठित किया जाता है। इस प्रक्रिया से 150 वर्षों चले आ रहे विभागीकरण का खात्मा होगा। बात करते हैं आगामी भर्ती चक्र या प्रक्रिया। अब आगामी भर्ती चक्र या प्रक्रिया से एक एकीकृत समूह ए सेवा को सृजित करने का प्रस्ताव किया जाएगा, जो भारतीय रेलवे प्रबंधन सेवा कहलाएगी। अगले भर्ती वर्ष में भर्तियों से सुविधा के लिए DOPT और UPSC से परामर्श कर नई सेवा के सृजन का काम पूरा किया जाएगा। इससे रेलवे अपनी जरूरत के अनुसार अभियंताओं और गैर अभियंताओं की भर्ती करने और इसके साथ ही करियर में उन्नति के लिए इन दोनों ही श्रेणियों को अवसर में समानता की पेशकश करने में सक्षम हो जाएगी। रेलवे मंत्रालय निष्पक्षता एवं पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए कैबिनेट द्वारा गठित की जाने वाली वैकल्पिक व्यवस्था की मंजूरी से DOPT के साथ परामर्श कर सेवाओं के एकीकरण की रूपरेखा तय करेगा। यह प्रक्रिया एक साल के भीतर पूरी हो जाएगी। भर्ती किए जाने वाले नए अधिकारी आवश्यकता अनुसार अभियांत्रिकी एवं गैर अभियांत्रिकी क्षेत्रों से आएंगे और उनके कौशल एवं विशेषज्ञता के अनुसार उनकी तैनाती की जाएगी। इससे फायदा ये होगा किसी एक क्षेत्र में विशेषज्ञता हासिल कर सकेंगे ताकि वो समग्र परिप्रेक्ष्य विकसित कर सकें और इसके साथ ही वरिष्ठ स्तरों पर सामान्य प्रबंधन जिम्मेदारियों का निर्वहन करने के लिए तैयार हो सकें। सामान्य प्रबंधन पदों के लिए चयन योग्यता आधारित प्रणाली के जरिए किया जाएगा। रेलवे बोर्ड का गठन अब से विभागीय तर्ज पर नहीं होगा और इसका स्थान एक छोटे आकार वाली संरचना लेगी जिसका गठन कार्यात्मक तर्ज पर होगा। इसमें एक चेयरमैन होगा और जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में कार्य करेगा। इसके साथ ही 4 सदस्य होंगे जिन्हें अवसंरचना, परिचालन, व्यवसायिक विकास, रोलिंग स्टॉक, वित्तीय से जुड़े कार्यों की अलग अलग जवाबदेही दी जाएगी। चेयरमैन दरअसल कैडर नियंत्रणकारी अधिकारी होगा जो मानव संसाधनों के लिए जवाबदेह होगा, जिसे एक डीजी आवश्यक सहायता प्रदान करेगा। शीर्ष स्तर के 3 पदों को रेलवे बोर्ड से खत्म कर दिया जाएगा। ठीक है, बदलाव के तहत रेलवे बोर्ड के शेष पद सभी अधिकारियों के लिए खुले रहेंगे, चाहे वे किसी भी सेवा के अंतर्गत आते हों। बोर्ड में कुछ स्वतंत्र सदस्य होंगे। इनकी संख्या समय समय पर सक्षम प्राधिकरण द्वारा तय की जाएगी, जो गहन ज्ञान वाले अत्यंत विशेषज्ञ होंगे। ये ऐसे लोग होंगे जिन्हें उद्योग जगत, वित्त, अर्थशास्त्र, प्रबंधन क्षेत्रों में शीर्ष स्तर पर काम करने से 30 वर्षों का व्यापक अनुभव होगा। स्वतंत्र सदस्य विशिष्ट रणनीतिक दिशा में तय करने में रेल बोर्ड की मदद करेंगे। बोर्ड से मंजूरी मिलने के बाद पुनर्गठित बोर्ड काम करना शुरू कर देगा। इसके तहत यह सुनिश्चित किया जाएगा कि अधिकारियों को पुनर्गठित बोर्ड में शामिल किया जाए अथवा उनकी सेवानिवृत्ति तक समान वेतन एवं रैंक में समायोजित किया जाए। बात करते हैं पिछले कुछ सालों में भारतीय रेल में अहम बदलाव। जैसा कि आपको पता होगा, भारत सरकार ने रेलवे बजट का आम बजट में विलय 2017 में किया गया था। इससे लोक लोभावन घोषणाओं की परिपाटी समाप्त हो गई। इस दौरान वैष्णो देवी और अरुणाचल प्रदेश को रेलवे से जोड़ा गया। हाल ही में धनुषकोडी तक भारतीय रेल को पहुंचाने में मंजूरी मिल गई। पहली बार Vande Bharat semi high speed train में नई तकनीकी लगाई गई। इसके अलावा दशकों पुरानी सिग्नलिंग प्रणाली बदली जा रही है। रेलवे ने 9000 UMLC बदले, जिससे दुर्घटना की संख्या घटी है। सरकार ने 5500 स्टेशनों पर मुफ्त हाई स्पीड वाईफाई कनेक्शन लगाए हैं। बात करते हैं इंडियन रेलवे में मैनेजमेंट सर्विस का विरोध क्यों हो रहा है। इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस नाम की नई सेवा की घोषणा के बाद रेलवे यूनियन ने इसका विरोध किया। रेल यूनियन पदाधिकारियों का कहना है कि यह निजीकरण की ओर रेलवे द्वारा बढ़ाया जा रहा है कदम है। आलोचकों का कहना है कि केडर विलय से रेलवे का भी वही हाल हो सकता है जो इंडियन एयरलाइन के विलय से एयर इंडिया का हुआ है। मौजूदा सेवाओं के अफसरों को नई एकीकृत सेवा में स्वयं को ढालने में मुश्किलें पेश आएंगी, जबकि नई भर्तियों के लिए नया ढांचा तैयार करना पड़ेगा। आधी ऊर्जा इन कार्यों पर खर्च होने से रेलवे के कामकाज पर उल्टा असर पड़ सकता है। इसके अलावा नए स्वतंत्र मेंबरों की भूमिका स्पष्ट नहीं है। आधुनिक अनुभवी बाहरी मेंबरों का हस्तक्षेप बोर्ड के CEO तथा मेंबरों को नागवार गुजर सकता है। इससे एक नई किस्म की खींचतान शुरू हो सकेगी। विशेषज्ञों का कहना है कि सरकार रेलवे के केंद्रीकरण और कॉरपोरेटीकरण में जुटी है। बोर्ड में स्थायी सदस्य कम रखने और चेयरमैन को CEO बनाने के पीछे मंशा यही है कि सरकार इस दिशा में बेझिझक आगे बढ़ सके। जानकारों का मानना है कि सरकार चेयरमैन की भूमिका बढ़ा रही है, पर अभी तक उसका कार्यकाल तय नहीं किया गया। बात करते हैं आगे की राय क्या होगी। सरकारी उपक्रमों में railway देश की सबसे बड़ी कंपनियों में शुमार है और एक साथ सबसे ज़्यादा लोगों को रोजगार भी railway के जरिए ही मिला हुआ है। Railway बोर्ड के जिम्मे काम तो बहुत रहे हैं, लेकिन उसमें जवाबदेही एवं सेवा गुणवत्ता का जो जरूरी स्तर होना चाहिए था उसका सदा से अभाव रहा है। Railway के तहत आने वाली 8 सेवाओं को मिलाकर एक सेवा गठित करना एक ऐसा फैसला है जिसकी वकालत और चर्चा लंबे समय से होती रही है। विगत 25 वर्षों में 5 से ज़्यादा समितियां railway सेवाओं के एकीकरण की सिफारिश कर चुकी हैं, पर इन सिफारिशों को पहले ही क्यों नहीं मान लिया गया? आज जो लाभ गिनाए जा रहे हैं यह काम तो पहले भी हो सकता था। इसलिए railway के बारे में लिया गया यह फैसला अनुकरणीय है। अन्य सरकारी विभागों को भी चुस्त दुरुस्त करने के बारे में जो अच्छी सिफारिशें प्रस्तावित हैं उनके लिए कदम तेजी से बढ़ाए जाने चाहिए। Railway के ढांचा न केवल सामंती रहा है बल्कि उसके जरिए सत्ता का संतुलन बनाने बिठाने की कोशिश भी पुरानी है। ज़्यादा से ज़्यादा अधिकारियों को खुश करने और प्रभारी को एहसास कराने के लिए भी जरूरत से ज़्यादा सेवाएं या पद गठित कर दिए जाते हैं। एक लोक कल्याणकारी राज्य सचिव का विकेंद्रीकरण चाहता है, लेकिन यह भी परखना चाहिए कि इस विकेंद्रीकरण से क्या वाकई लोक कल्याण का लक्ष्य पूरा हो रहा है। अच्छी बात है कि केंद्र सरकार यह एकीकरण पदों या सेवाओं की संख्या में कटौती का फैसला ले चुकी है, तो उसे अपने फैसले की गुणवत्ता पर जवाबदेही सुनिश्चित करके सफल साबित करना होगा। बदलाव जरूरी है, उससे भी जरूरी है कि इन बदलाव का लाभ railway और देश को मिले। सरकार का उद्देश्य है कि railway में चल रही गुटबाजी समाप्त हो, साथ ही आम लोगों को रेल सेवाओं से जो सरोकार है उसकी गुणवत्ता में सुधार हो। अगर एकीकृत भारतीय रेल प्रबंधन सेवा railway के समेकित विकास का कारण बने तो इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। तो चलिए, ये था अपना railway से संबंधित, एकीकरण से संबंधित जो भी तथ्य थे देख चुके हैं।